महाराष्ट्र के राज्यपाल द्वारा यंग अचीवर्स अवार्ड के तहत दिया जाने वाला वाग्धारा नवरत्न सम्मान शहर की प्रख्यात रंगमंच कलाकार दिग्दर्शक प्रियंका शक्ति ठाकुर को घोषित किया गया है।
विगत कई वर्षों से प्रियंका रंगमंच में अपनी कलाओं को बिखेरते हुए शहर का नाम रोशन कर रही है। ऐतिहासिक पात्रों पर आधारित उनके नाटकों का मंचन देश के विभिन्न स्थानों पर महत्वपूर्ण रंगमंच पर हुआ है और उनकी सराहना भी हुई है। पत्रकारिता के लिए सुनील कुमार सिंह मुंबई, समाज सेवा के लिए मिथिलेश लाडली फाउंडेशन दिल्ली, फ़िल्म क्षेत्र से रघुवीर यादव मुंबई, रंगमंच प्रसन्ना कर्नाटक, शिक्षा Ruby Ojha, professor VC S N D T Mumbai, साहित्य आफ्ताब हसनैन, नाटककार मुंबई, संगीत डॉक्टर चेतना पाठक मुंबई, कला राजेंद्र घोड़पकर, कार्टूनिस्ट दिल्ली, अहिंदी भाषी हिंदी सेवी डॉक्टर राजम नटराजन पिल्ले मुंबई को पुरस्कार घोषित हुआ है।
बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ, इतना बड़ा सम्मान है, सम्मान का विषय है और सच में महाराष्ट्र शासन का सबसे पहले मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ और वाग्धारा में जो कमेटी थी उनका सम्मान, उनको मैं थैंक्स कहना चाहती हूँ दिल से, जिन्होंने मुझे ये चूज़ किया इस कमेटी के लिए और इतने बड़े बड़ी विभूतियों के साथ मुझे राज्यपाल के आठ मार्च को राज्यपाल जी के हाथों ये सम्मान मिलने वाला है, तो मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ। बेसिकली इसकी एक आ, हर साल इनका एक एक विज्ञापन आता है कि वाग्धारा सम्मान के लिए ये लोग इन अपने जितनी भी प्रतिक्रियाएं हैं, जितने भी आवेदन हैं, ये सारे मंगाते हैं और वो आवेदन आते हैं और पूरे महाराष्ट्र महाराष्ट्र का सम्मान है तो महाराष्ट्र के ही लोग आवेदन भरते हैं, ऐसा नहीं है, काफ़ी बाहर के भी लोग जो बाहर के राज्य के हैं वो लोग भी इसको आवेदन देते हैं वाग्धारा में। और इनकी कमेटी होती है, जूरी, जो ये हर साल चेंज होती है, ये लोग जिसमें टाइम्स ऑफ इंडिया के डायरेक्टर और वा, वागेश जी और फिल्म इंडस्ट्री के काफ़ी जानी मानी हस्तियाँ होती हैं जो ये सिलेक्ट करती हैं कि किसको ये दिया जाएगा। ये सम्मान अलग अलग क्षेत्र के लिए होता है। उन्नीस नौ रत्न पुरस्कार दिए जा रहे हैं वाग, वाग्धारा के, जिसमें रघुवीर यादव फिल्म इंडस्ट्री से, प्रसन्ना जी और एन डी टी वी से और आज तक से कुछ पत्रकारों को भी दिया जा रहा है ये सम्मान। तो ये पत्रकारिता के लिए अलग होगा, कलाकारों के सॉरी रंगकर्म के लिए, थिएटर के लिए एक है, फिल्म इंडस्ट्री के लिए है, समाज सेवा के लिए है, ऐसे पाँच छः उनकी कैटेगरीज़ हैं। उन कैटेगरीज़ में से ये डिसाइड करते हैं कि ये इस साल का सम्मान किसे दिया जाएगा। आ, मुझे युवा रंगकर्म के लिए आ, दिया जा रहा है, हिंदी थिएटर युवा रंगकर्म के लिए सम्मानित किया जा रहा है।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.